पहला question friends किस वर्ष सिंधू सभिता खोजी गई तो जो सिंधू सभिता खोजी गई थी ओ खोजी गई थी 1921 इसका सही आंसर है option number ये 1921 इसवी नेक्स्ट question है दीन ए इलाही किस समंधित है तो जो दीन ए इलाही समंधित है friends वो है option number C अगबर C अगला question है अस्थापत्य कला का सबसे अधीक विकास किस के समय में हुआ तो जो अस्थापत्य कला का जो सबसे अधीक विकास हुआ तो ओ हुआ था option number C साह जहां के सासन काल में ओके अगला question friends भारत का अंतिम मुगल सासक कौन था तो जो भारत का अंतिम मुगल सासक था ओ था option number D बहादूर साथ जफर अगला प्रस्न है निजा मुदीन ओलिया की तरगाह कहां इस्थित है तो जो निजा मुदीन ओलिया की जो तरगाह इस्थित है friends ओ है option number D दिल्ली में इसका सही answer है option number D दिल्ली अगला कोश्चन है किस रिपोर्ट का समयाद भारत इस्ट इंडिया कंपनी की किरिया कलापों से है तो जो इसका सही आंसर है ओह है option number C पांचवे रिपोर्ट इसका सही आंसर है option number C अगला कोश्चन है सम्राट असोग के अभिलेक अधिकान सतर किस लीपी में है तो यहां पर ऑपजिए यहा है बराह्मनी आपिशन भे ह्योश प्राकिर्टति और आपजिए नम्र प्राप्शेण भारत के महाकावे के नाम है तो जो प्राप्शेण भारत के जो महाकावे के नाम है वह है option नमर यी भहाभारत next question है रामानंद के सीस से कौन थे तो जो रामानंद के सीस से थे friends वो थे सभी और ये तिनों यहाँ पे जो इसका सही answer है वो है option नमरी सभी अगला प्रसन है सिंधु सभेता का कौन से नगर मिर्थकों का टिला कहलाता है तो जो मिर्थकों का टिला कहलाता है तो जो मिर्थकों का टिला कहलाता है तो जो मिर्थकों का टिला कहलाता है option number C अगला प्रस नहीं है भारतिय पुरतत्व का पिता कहलाता है तो जो भारतिय पुरा तत्व का जो पिता कहलाता है ओ कहलाता है ओप्शन नमर ये का निंग हम तिसरा कोश्चन है और एक तेरे नमर कोश्चन है फ्रेंड्स सिंधु वासी निमन धातु उप्योग नहीं करते थी तो जो सिंधु वासी जो धातों का अप्योग नहीं करते थे वो था option नमबर भी लोहा अगला question है सिंधु सभेता नर्तकी की मुर्ती कहां से मिली तो जो सिंधु सभेता में नर्तकी की जो मुर्ती मिली है वो मिली है option नमबर ये आनि मोहन जोदुरो से उके इसका सही आंसर है option number ये next question है किसने भारत में सरोपर्थम स्वर्न सिखे जारेगी तो जो सरोपर्थम स्वर्न सिखे जो जारे किये थे friends ओकिये थे option number भी हिंद यूनानी ने इसका सही आंसर है हिंद युनानी अगला question है सक समंध का आरम किस ने किया तो जो सक समंध का जो आरम किया था वो किया था option number D कनिस्क इसका सही आंसर है option number D कनिस्क अगला question of friends किस ने भूमी अनुदान की पड़ था आरम की तो जो इसका सही आंसर है मनु अस्मिर्दी की रचना काल है तो जो मनु अस्मिर्दी की जो रचना काल है friends वो है ौप्सνα no. ये ूवके 2017 पुर्वव से 220 इसका सही answer है 2017 से 210 अगला कॉप्स्चन है म्रीच कटी काम रचना है तो जो म्रीच कटी काम जो रचना है वो है option number B शुद्रक का अगला question है गोपूरम से आप क्या समझते हैं तो जो इसका सही answer है ओ है option number ये मंदीर का परवेश द्वार अगला question है तेनाली राम का समन्ध किस राजवन से है तो जो इसका सही answer है फ्रेंड से ओ है option number ये विजय नगर से अगला question है बलमाचारे का जन्म कहा हुआ था तो जो बलमाचारे का जो जन्म हुआ था फ्रेंड से ओ हुआ था option number C वारा नसी में अगला question है बंगाल के परशिद संत कौन थे तो जो बंगाल के परशिद संत थे ओ थे option number ये छेतन्य महा परवू नेक्ष्ट कोस्टन है सुल्तान उल हिंद किसे कहा गया तो जो इसका सही answer है ओ है option number ये रुआजा मुईनुदीन चीश्ती गंज ए सक्कर को अगला question है आत्रियों का राजकुमार किसे कहा गया है तो जो इसका सही answer है तो ओ है option number B हैंसांग अगला question है केप्टन हौकिन्स किस मुगत सासक के दर्बार में आया था तो यहाँ पे option ये है अकबर option B है जहांगिर option number C है और अप्शन नमबर D है साह जहां तो जो इसका सही answer है ओ है option number B जहांगिर के दर्बार में नेक्ष्ट प्रेसन है जोतदार प्राय कहां रहती थी तो जो इसका right answer है वो है option नमबर ये गाव में नेक्ष्ट कोईशन है अस्थाई बंदुबस्त में अस्थाई बंदुबस्त में भूमे का स्वामी किसे माना गया था तो जो इसका सही answer है फ्रेंड से वो है option नमबर ये जमीन दार को अगला कोईशन है अवध के साथ विले जलिक ने सहायक संदिक कब लिया तो जो इसका सही answer है ओ है option नमबर बी अठारे सो एक इस्वी में नेक्ष्ट कोईशन है अठारे सो संतावन का सिपाही विद्रो कहा परारम हुआ था तो जो अठारे सो संतावन का जो सिपाही विद्रो परारम हुआ था फ्रेंड से ओ हुआ था option नमबर सी मेरट में अगला कोईशन है अठारे सो संतावन में बिहार में विद्रोहियों का जो नित्रित्व किया था ओप्शन नमबर C अने वीर कुमर सी ने अगला कोशन है पलासी किस राजे में इस्थित है तो जो पलासी इस्थित है फ्रेंड्स ओप्शन नमबर ये बंगाल में अगला कोशन है इस्ट इंडिया द्वारा कलकता में स्रवोच नयाले की अस्थापन कब की गई तो यहां पर आप्शन ही है 1885 आप्शन भी है 1895 आप्शन नम्बर सी है 1773 और आप्शन नम्ड़े है फ्रेंड से 1673 तो जो इसका सही आंसर है वो है आप्शन नम्बर सी 1773 ओके नेक्स्ट प्रस्न है भारत की रजधानी कलकत्ता की जगा दिल्ली को कब लाया गया तो जो भारत की जगा भारत की रजधानी कलकत्ता की जगा दिल्ली लाया गया था ओ लाया गया था ओप्शन नम्बर यह 1911 इसका सही आंसर है ओप्शन नम्बर यह नेक्स्ट प्रस्न है भारत में चनगन्ना कब उसे प्रारंप क्या गया है तो जो भारत में चंगना प्रारंप क्या गया था ओप्षन नंबर गी 1872 से next question है बंगाल विघाचन किस वाइस राई ने किये थी तो जो इसका सही answer है ओप्षन नंबर भी कर्जन पड़ी अगला question है खिलाफत अंदोलन कब हुआ तो जो खिलाफत अंदोलन हुआ था फ्रेंड्स ओ हुआ था आप्शन नमबर ये 1920 इस्वे अगला प्रेस्ण है मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पिर्थक राष्ट के मांग कब की तो ऑप्शन ये है 1920 ऑप्शन बे है 1940 ऑप्शन नमबर ये है 1950 और ऑप्शन मड़ी है 1905 तो जो इसका सही आंसर है ओप्शन नमबर बे 1940 लोथल कहां इस्थित है तो जो लोथल इस्थित है फ्रेंड्स हो है गुजरात में ओके गुजरात में लोथल इस्थित है नेक्स्ट कोशन है मोहन जोदुलो का उत्खनन किया था तो मोहन जोदुलो का जो उत्खनन किया था फ्रेंड्स ओ जॉन मौर्सल ने किया था ओके नेक्स्ट कोशन है इंडिका का लेखक कौन है तो जो इंडिका का जो लेखक है फ्रेंड्स ओ है मेगा अस्थनीज इसका जो सही आंसर है वो है मेगा अस्थनीज नेक्ष कोशन है गुप्त वन्स किस सासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है यहाँ पर कोशन फ्रेंड्स गुप्त वन्स किस सासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है तो इसका जो सही आंसर है वो है समुद्र गुप्त को अगला कोस्टन है सांद्वा नमर कोस्टन फ्रेंड्स प्राचिन भारत में धर्म की सुरुवात किस सासक ने की थी तो प्राचिन भारत में धर्म की सुरुवात असोक ने किया था इसका जो सही आंसर है ओ है असुक नेक्श कोसन है मनु अस्मिर्ती में कितने परकार के विवाह का उलेख किया गया है तो जो मनु अस्मिर्ती में जो विवाह का उलेख किया गया है फ्रेंड्स ओ आठ विवाह का उलेख किया गया है अगला प्रश्न है महाभारत का यूज कितने दीनों तक चला था तो जो महाभारत का यूज जो चला था फ्रेंट्स ओ चला था 18 दीन तक अगला कोर्शन है श्वितांबर एवं दिगंबर का समपन किस धर्मशी है तो इसका जो सही answer फ्रेंट्स ओ है जैन धर्मसी स्वितामड एवं दिगंबर का समन्द जन्धर्मस से है अगला प्रशन है शोंथी बौध परिशद की सासक के काल में हुई थी तो जो शोंथी बौध परिशद जो हुआ था फ्रेंड्स ऊहुआ था कनिश्क के काल में एक्ष्ट कौर्शन है इसका जो सही आंसर है वे हैं बहादुर साथ जफर अगला कोशन है जजिया किसे लिया जाता था जजिया लिया जाता था जिम्यों से इसका जो रैट आंसर है वो है जिम्यों से अगला कोशन है किताब और रहेला में किसका यात्रा विरितांत मिलता है तो किताब और रहेला में यात्रा विरितांत जो मिलता है फ्रेंड्स वो इबन बतूता का मिलता है इसका जो सही आंसर है वो है इबन बतूता अगला कोशन है तंबाको का सेवन सरुपर्थम किस मुगल समराथ ने किया यहाँ पे 16 नमर कोशन है फ्रेंड्स तंबाको का सेवन सरुपर्थम किस मुगल सासक ने किया तो जो तंबाको का सेवन सरुपर्थम जो किया था फ्रेंड्स ओ अकबर ने किया था नेक्स्ट कोशन है अलबरुनी किसके साथ भारत आया तो अलबरुनी जो भारत आया था फ्रेंड्स वो आया था गजनी के साथ इसका जो सही आंसर है वो है गजनी नेक्स्ट कोशन है परसीद विरुपाँच मंदीर कहा इस्थित है तो परसीद विरुपाच मंदीर जो इस्थित है हमपी में हमपी में परसीद विरुपाच मंदीर इस्थित है अगला कोशन है आएंगर विवस्था समंधित थी तो इसका जो सही आंसर है विजय नगर समराज जिसी आईगर, विवस्था समंधी थी, विजे-नगर समराज्जी सी next question है, विजे-नगर का महांतम सासक कौन था? तो विजे-नगर का जो महांतम सासक था friends, ओग कृष티 देवराई था, okay, इसका जो सही answer है, ओग कृष티 देवराई नेक्स्ट कोशन है कबीर सिस्य थी तो कबीर सिस्य थे रामानन्द के कबीर किसकी सिस्य थे फ्रेंड्स रामानन्द के इसका जो सही आंसर है वह रामानन्द नेक्स्ट कोशन है भारत में भक्ति आंदोलन का आरम के संद ने किया तो भारत में भक्ति आंदोलन का जो आरम हुआ किया था friends वो रामानन्द ने किये थे इसका जो सही आंसर है वह रामानन्द नेक्स्ट कोशन है सरो पर्थम विजयनगर की आतरा पर आने वाला विदेशी आतरा कौन था? यहाँ पे कोशर फ्रेंड्स 23 सरोपर्थम विजयनगर की आतरा पर आने वाला विदेशी यातरा कौन था तो इसका जो सही आंसर है ओ है अब्दुर रजाक नेक्स्ट कोशन है बेजक में किसके उप्तेश संग रही थे तो बेजक में जो उप्तेश संग रही थे फ्रेंड्स हो है कबीर का नेक्स्ट कोशन है निजामुदीन ओलिया किस सुफ़े सिलसिले से सम्मदित है तो इसका जो सही आंसर फ्रेंड्स हो है चिस्ती नेक्स्ट कोशन है 26 नमर कोशन फ्रेंड्स तहकीक ए हिंद में किसका यात्रे विरितान्त लिखा है तो इसका जो सही आंसर है उह है अलबुरुनी का तहकीक ए हिंद में अलबुरुनी का यात्रे विरितान्त लिखा है नेक्स्ट कोशन है मेगा अस्थनीज कौन था तो जो मेगा अस्थनेज़ था friends, ओर राज़ दुत था, next question है, बंगाल और बिहार में अस्थाई बंदुबस्थ शुरू करने का शुरू करने का शुरू करने का जुरू दिया जाता है ओ दिया जाता है Lord Villets July को, अगला प्रस्ड है, भारत आने वाली पर्थम European कौह ती? तो जो भारत आने वाले जो पर्थम यूरोपियन थे फ्रेंड्स ओ थे पुर्तकाली अगला प्रस्न है कोलकाता में सिर्वोच न्याले की अस्थापना कब की गई तो जो कोलकाता में सिर्वोच न्याले का जो अस्थापना की गई थी फ्रेंड्स वो की गई थी 1773 में इसका जो सही आंसर है 1772 Next question है पूर्त गालियों ने गोवा पर अधिकार किया तो पूर्त गालियों ने जो गोवा पर अधिकार किया था वो किया था 1510 52 में इसका जो right answer है वो है 1510 52 Next question है संथाल वीतरो कव हुआ तो संत्लाल विद्रू जो हुआ था फ्रेंडस वो हुआ था इसका जो रैट आंसर है वो है 1832 इस्वी Next question है दमन एकोह क्या था तो जो दमन एकोह था फ्रेंडस वोभु भाग था उसका जो सही आंसर है वो है भु भाग Next question है लखनवु से 1857 की विद्रो का नेतरित्व केस ने किया तो जो लखनवु से 1857 की विद्रो का नेतरित्व जो किया था फ्रेंट्स वो बेगम हजरत महल किये थे नेक्स्ट कोशन है 1857 की विद्रो के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था तो 1857 के विद्रो किसमे भारत का जो गवर्नर जनरल था फ्रेंड ओ लौड केनिंग था इसका जो रैट आंसर है ओह लौड केनिंग अगला प्रस्न है विंग पगद के सिधान्ज का समन था तो इसका जो सही आंसर है ओह लौड डलहोजी से नेक्स्ट कोशन है Victoria Terminus के Selly की इमारत है तो Victoria Terminus जो इमारत है Friends वो है Gothic Selly की इसका जो सही आंसर है वो है Gothic Selly Next question है Gateway of India का निर्मान कब हुआ तो Gateway of India का जो निर्मान हुआ था Friends वो हुआ था 1921 इस्वी में Next question है कौन सा एक आंदोलन दांडे मार्च से शुरू हुआ तो इसका जो रैट आंसर है वो है स्वीने अवग्या अंदोलन अगला प्रेस नहें महात्मा गांधी ने पहला किसान अंदोलन कहां शुरू किया तो महात्मा गांधी ने पहला किसान अंदोलन चंपारन में शुरू किया था इसका जो सही answer है वह है चंबारन Next question है अह सयोग आंदोलन कब शुरू हुआ तो अह सयोग आंदोलन जो शुरू हुआ था फ्रेंड्स ओ हुआ था 1922 में अगला प्रस्ण है Simon Commission भारत कब आया तो Simon Commission जो भारत आया था फ्रेंड्स ओ आया था 1922 में इसका जो सही आंसर है ओ है 1928 इसवी अगला प्रस्न है 1919 के अधिनियम को कहा जाता है तो 1919 के अधिनियम को कहा जाता है फ्रेंड्स ओ कहा जाता है रॉलेट एक्ट ओके नेक्ट कोशन है जल्या वाला बाग हत्यकान कब हुआ तो जल्या वाला बाग हत्यकान हुआ था फ्रेंड को इसका जो सही आऊंसर है 17 अपर bolts 1990 नेक्स्ट कोशन है बंगाल के विभाजन की घोशना कब हुई तो बंगाल के विभाजन की जो घोशना हवी थे तो अपरज वो हुई थे 1905 इसका जो जो सही आंसर है उठ ऑब्वार का नेक्स्ट कोशन है किस ने दिया तो इसका जो सही आंसर है। उपाकिस्तान सब्द का नाम नेढिया था। भारतिय राश्य कांग्रेस की पहली महली अधियक्स हिए थी पुम्र Ettlot इसका जो सही आंसर ह Top दिनी बेषिंट नेक्ष्ट कोईन श्विधान कब लागों किया गया था लागोंग और Чुछ जनवर फ्रेंड जनवर लागोंग किया गया था। तो जो सिन्धु घाटे सिभधा में विशाल अस्नानागार के जो अपसेश पराब्द हुए हैं ओ हुए हैं आपसे नमर भी मुहन जोदलो से ओके दूसरा कोश्चन है हरपा सिभधा किस यूग किस सभधा है तो जो हरपा सिभधा का जो यूग है फ्रेंड्स हो है का सी अब चली देखते हैं नेक्स्ट कोश्चन यहाँ पर अगला कोश्चन है काली बंगा कहां इस्थित है तो जो काली बंगा इस्थित है फ्रेंड्स हो है ओप्शन नमर भी राज अस्थान में ओके अगला कोश्चन है सिंधू घाटी निवास्यों को निमलिखीत में से किस धादू का ज्यान नहीं था तो यहाँ पर ऑप्शन यह है सोना ऑप्शन भी है चांदी ऑप्शन नमबर सी है लोहा और ऑप्शन नमबर डी है तामबा तो जो सिंधू घाटी निवास्यों को जो धादू का ज्यान नह ओके नेक्ष्ट कोशन है मोरिय वन्स का संस्थापक कौन था तो जो मोरिय वन्स का जो संस्थापक था फ्रेंड्स ओह है ऑप्सिन नमर ये चंद्रगुप्त मोरिया ओके चंद्रगुप्त मोरिया मोरिय वन्स का संस्थापक था अगला कोशन है असोक किस वंस का सासक था तो जो इसका सही आंसर है ओ है option नमबर भी more ये वंस का सासक असोक था नेक्स्ट कोश्चन है किस सासक को पिर्य दर्सी कहा गया है तो यहाँ पे option यह है असोक option भी है समुद्रगुप्त असोक को पिर्य दर्सी सासक कहा जाता है अगला कोश्चन है परियाग परस्ति की रचना किस ने की तो जो परियाग परस्ति की जो रचना की है फ्रेंड्स ओकी है अप्शन नमबर सी हरी सेननी ओके नेक्श्च कोश्चन है गंगा पूत्र किसे कहा जाता है तो यहाँ पे option यह है अरजून आप्शन भी है विदूर आप्शन नमबर सी है भीस्म और आप्शन नमबर ड़ी है पन्डू तो जो इसका सही आंसर है ओप्शन नमबर सी भीस्म को गंगा पूत्र कहा जाता है अगला कोश्चन है महा भारत की लड़ाई कितने दिन तक चली तो जो महा भारत की जो लड़ाई चली थी फ्रेंड्स वो चली थी option नमबर भी आने 18 दिनों तक महा भारत की लड़ाई चली थी अगला प्रेंड्स महाविर का चैन में कहा हुआ था तो यहाँ पर option यहाँ लुम्पनी option भी है पावपूरी option नमबर से है कुंडल गराम और option नमबर यहाँ सरनात इसका अंसर आपको comment box में बताना है इसका अंसर आप comment box में दीज़ेगा तो अब चली देखते next question यहाँ पर अगला question है अस्तूप किस धर्म से समधीत है तो यहाँ पर option यहाँ चैन धर्म option भी है बात धर्म option number से हिंदू धर्म और option नमबर यह है सीilaag दर्म गरूजू इसका सही answer है ओवहाँ ओप्सण नमबर से अस्तूप समधीत है अगला question है बादसर नामा किस ने लिखा था तो जो बादसर नामा लिखा था फ्रेंड्स ओ लिखा था option number C अब्दूल हमेद लहोरी ने ओके अगला question है भारत का अंतिम मुगल सासक कौन था तो जो भारत का अंतिम मुगल सासक था फ्रेंड्स ओ था option number C बहादूर सा जफर नेक्स्ट कोशन है पानी पत का पर्थम यूध कब हुआ तो जो पानी पत का जो पर्थम यूध हुआ था option number B 1526 इस्वी में पानी पत का पर्थम यूध हुआ हरियर एवं बुका किस वन्स के थी तो जो इसका सही answer फ्रेंड्स ओ है option number C संगम वन्स निक्स्ट कोशन है विजय नगर की आत्रा पर आने वाला पर्थम वीदेशी आत्री कौन था तो यहां पर option E है निकोलो कोटी option number B friends अब्दुल रजाक option number C है डेमिगोस पेईस और option number D है फॉर्णो नूनिज तो इसका सही answer है वह option number B अब्दुल रजाक ओके नेक्स्ट कोशन अगला कोशन है तेलवंडे किसका जन्म अस्थान है तो जो इसका सही answer है और अब्दुल रजाक ओके अगला प्रशन है कुतूब मिनार का निर्मान किसने शुरू किया था तो जो कुतूब मिनार का जो निर्मान शुरू किया था फ्रेंड्स ओ किया था option number C कुतूब दीन एबग ओके इसका जो सही answer है ओप्दूब दीन एबग नेक्स्ट कोशन है बिजक में किसका उप्देश संग रही था तो जो बिजक में उप्देश संग रही था फ्रेंड्स ओप्देश नंबर ये कबीर का इसका जो सही answer है ओप्देश नंबर ये कबीर अगला प्रस्न है किताब उर रहिला किसकी आतरविरितांत है जो इसका सही answer है ओप्देश नंबर C इबन बतूता का इसका जो सही answer है ओप्देश नंबर C इबन बतूता अगला प्रेस्ने फ्रेंड्स, अलबरुनी किस के साथ भारत आया था तो जो अलबरुनी भारत आया था फ्रेंड्स वो आया था ओप्सिन नम्बर भी मुहम्मद गजनवी के साथ जो जो सही आंसर है ओप्सिन नमबर डे मरको का इबन बतूता आत्री था अगला प्रस्ण है हुमायो नामा किस ने लिखा था तो जो हुमायो नामा लिखा था फ्रेंड्स ओ लिखा था ओप्षन नमबर सी गुलबदन बेगम ने अगला कोश्चन है कौल वीदरो कब हुआ तो जो कौल वीदरो हुआ था यहा पर ऐप्सन यह cactus ओप्षन अठाइस ओप्षन नमबर ची ओठाइस संथाल वीद्रोह के नेता कौन था जो संथाल वीद्रोह का जो नेता था फ्रेंड्स ओथा ऑप्सेन अंबर यह सिधो कानू इसका जो राइट आंसर है ओह आप्सेन नम्र यह सिधो कानू अगला कोश्चन है अस्ताई बंदुबस्त कार्णवालिस ने कब लागू किया तो जो इसका सही आंसर है ओ है आप्सिन नंबर सी 1793 में आप्सिन नंबर